श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तीन मार्च को होलिका दहन के पहले ekadashi पड़ रही है। यह ekadashi रंग भरी ekadashi है और अमाल की ekadashi भी है। ऐसी ekadashi के दिन अगर आप इन उपायों को अवश्य करते हो तो आप जिस भी कामना से करते हो वह मनोकामना आपकी अतिशीघ्र पूरी होती होती है। कुछ यह विशेष उपाय है जो अलग अलग मनोकामना के हिसाब से आपको करना है। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो स्वागत है moditi official चैनल पर। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। पहला उपाय है रोग मुक्ति के लिए। अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार रहता है, परेशान हो गए, बीमारी खत्म नहीं हो रही है, दवाइयाँ बंद नहीं हो पा रही है, बहुत परेशान हो, बिस्तर पे से नहीं उठ पा रहा है व्यक्ति, तो इस उपाय को ekadashi के दिन और अमाल की ekadashi जरूर कीजिएगा। क्या करेंगे इस उपाय को करने के लिए आपको लेना है एक लोटा जल। जी हाँ, तांबे के लोटे में जल लेना है। अब आपको चाहिए इसमें आंवला। जी हाँ, अगर आंवला मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। अगर आंवला नहीं मिल पाए तो आंवला की पत्ती भी चलेगी। आंवला की पत्ती नहीं भी मिले तो आंवला की जो डंडी होती है वह भी चलेगी, पर वह सब चीज़ें आंवला की होना चाहिए। तो कोई भी चीज़ आपको जो मिल जाए आंवला की, आप वह ले लीजिएगा। अब आप क्या करोगे, उस तांबे के लोटे में उस आंवला की पत्ती को या आंवला को या आंवला की डंडी को जो मिल जाए वह डाल लीजिएगा। ठीक है, मैंने डाला है आंवला की पत्ती। ये पत्ती डाल के इस लोटे जल आपको क्या करना है, इस उपाय को रात्रि नौ बजे, जी हाँ, नौ बजे से लेकर सवा नौ बजे के बीच में इस उपाय को आप कर सकते हो। क्या करोगे, जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार रहता है उसका नाम और गोत्र बोलकर और आपके घर के आसपास जो भी शिवालय हो वहां जाकर इस लोटे जल को समर्पित कर दो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए जल समर्पित कर दो। अगर वह व्यक्ति स्वयं कर रहा है तो उस जल का वह आचमन वहीं कर लेगा, और अगर व्यक्ति स्वयं नहीं कर रहा है तो उसके लिए वह जल समर्पित करके जल थोड़ा झेल कर लिया और उस व्यक्ति को उसी समय, जिस समय उपाय करोगे उस समय उस व्यक्ति को उस जल का आचमन करवा दो। अगर रात को नौ बजे आपके घर के आसपास कोई मंदिर का द्वार खुला ना मिले तो आपके घर में भी शिवलिंग होगा, वहां पर भी आप जल समर्पित कर सकते हो। जल समर्पित करके उसका आचमन उस व्यक्ति को करवा दो। केवल एक ही बार इस उपाय को आप करोगे और उस व्यक्ति की बीमारी जड़ से समाप्त हो ही जाएगी। बहुत अच्छा उपाय, अवश्य कीजिएगा। दूसरा उपाय, रंग भरी ekadashi है और ekadashi ऐसे तो आप रोज मंदिर जाते होंगे, पर आप ekadashi के दिन जब मंदिर जाओ और कोई आपकी मनोकामना है, धन की कमी है, पैसों की तंगी है और आप परेशान हो चुके हो और आप ऐसा लगता है कि हमें पितृ दोष लगा हुआ है और हमारी ये मनोकामना पूरी नहीं हो रही है काफ़ी समय से, तो आप क्या करें, ekadashi के दिन जब आप महादेव के मंदिर जाए तो उस एक लोटे जल को पहले शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दीजिए। जी हाँ, शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देने के बाद आपको दो क्षण मंदिर में बैठ जाना है और मंदिर पर बैठकर आपको स्वधा नाम लेना है, वो भी तीन बार। इस नाम को रोज नहीं लिया जाता है, केवल ekadashi के दिन जब आप जल समर्पित करो और आप जो परेशान हो, जो भी आपकी मनोकामना है, वह बोलकर स्वधा नाम तीन बार आप बोल दीजिए और बोलकर अपने घर की ओर आ जाइए। बस इतना सा यह उपाय आपको करना है। अब यकीन मानिएगा, आप जिस भी मनोकामना से या पैसों की तंगी है तो वह समस्या आपकी दूर हो ही जाएगी। तीसरा उपाय है विवाह के लिए। अगर बच्चों का विवाह नहीं हो रहा है और आप परेशान हो चुके हो, बहुत प्रयास कर लिए है, तो आमल की ekadashi है, साथ में शुक्रवार का दिन है, तो आपको क्या करना है, ऐसे में आपको लेना है एक लोटा जल। जी हाँ, इस उपाय को माता पिता भी कर सकते हैं। एक लोटा जल लेंगे और एक चुटकी हल्दी लेंगे, ठीक है। अब आप क्या करोगे, अमाल की ekadashi के दिन आपको ढूंढ लेना है आंवला का वृक्ष। जहाँ भी आपके घर के आसपास आंवला का पेड़ आपको मिल जाए, आप वहाँ चले जाइए। और आंवले के वृक्ष में आप क्या करोगे, उत्तर की ओर बैठकर दक्षिण की ओर मुख करेंगे और बैठकर आपको एक चुटकी हल्दी हरि हर महादेव का नाम लेते हुए और जिस बच्चा या बच्ची का विवाह नहीं हो रहा है उसका स्मरण करते हुए एक चुटकी हल्दी जड़ में समर्पित कर देंगे, ठीक है। जड़ में हल्दी समर्पित करने के बाद एक लोटा जल आप जो लेकर गए उस एक लोटे जल को जड़ में आप समर्पित करोगे। जब जल समर्पित करोगे तब आपको महादेव के हरि हर महादेव का नाम लेना है। जी हाँ, क्या नाम लोगे? हरि हर महादेव का नाम लेते हुए एक लोटा जल जड़ में समर्पित करते जाना है। इस उपाय को आप करके देखना। इस उपाय को करने से आप बच्चों के विवाह में जो भी बाधाएं आती है वो सारी बाधाएं दूर हो जाती है। चौथा उपाय, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि पितृदोष है और पितृदोष के कारण हमारे कार्य में बाधाएं आती है, कार्य में रुकावट आ रही है, बहुत परेशान हो चुके हो, कार्य होता ही नहीं, बनता ही नहीं, कार्य में एक के बाद अड़चनें उत्पन्न होती ही जाती है, तो और ऐसा लग रहा है कि हमारे कई पितृ जो है वो प्यासे हैं, भूखे हैं, तो आप ऐसे में क्या करें, पंचामृत तैयार करें। पंचामृत कैसे तैयार किया जाता है? दूध, दही, शहद, घी, शहद और शक्कर, इन सब का मिश्रण बनाकर पंचामृत तैयार कर लीजिए। अब ekadashi के दिन आप क्या करेंगे, महादेव के मंदिर जाएंगे, एक बेलपत्री लेके जाइएगा और उस बेलपत्री को सबसे पहले महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित कीजिएगा। जी हाँ, माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित कर दिया। डंडी का भाग किधर करेंगे? डंडी का भाग जहाँ से जल बह के जाता है उस दिशा में करना। अब पंचामृत क्या करोगे, जो पंचामृत लेके गए हो वो सबसे पहले आपको चढ़ाना है बेलपत्री के ऊपर जो बेलपत्री आपने माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित की है उसके ऊपर आपको चढ़ाना है पंचामृत। थोड़ा पंचामृत बचाना और बचे पंचामृत को शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित कर देना है। तो शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दोगे पंचामृत, तब शिवलिंग के ऊपर पंचामृत हो जाएगा, तब आपको एक लोटा साफ जल भी शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है, केवल शिवलिंग के ऊपर समर्पित करने के बाद हाथ जोड़कर प्रार्थना करना और जो भी आपके कार्य में रुकावट आती है उसका बोलकर बाबा से आप घर की ओर आ जाइए। बहुत अच्छा उपाय है, गुरुजी ने हाल ही में कथा में बताया था।